दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं गुड़गांव की बंजारा मार्केट। और ये मार्केट क्यों फेमस है, क्योंकि यहाँ पर आपको होम डेकोर से रिलेटेड बहुत सारा सामान जो है वो सस्ते दामों में ये मार्केट जो है वो आपको अवेलेबल करवा देती है। अब यहाँ तक आपको पहुँचना कैसे है, तो यहाँ के लिए देखिए गुड़गांव की जो रैपिड मेट्रो है उसका सेक्टर पचपन और छप्पन मेट्रो स्टेशन यहाँ का सबसे नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन है। वहाँ से हार्डली सात या आठ मिनट का रास्ता है यहाँ पर पहुँचने के लिए।
तो वो सेक्टर पचपन छप्पन का मेट्रो स्टेशन है और वहाँ से सात आठ मिनट का पैदल रास्ता है। और यहाँ से ये जो है वो बंजारा मार्केट स्टार्ट होती है। इन शॉप्स के नंबर हैं जैसे one two three four five और आगे तक जो है वो ये मार्केट आपको मिल जाएगी।
आपको यहाँ पर एक बार ज़रूर जाना चाहिए अगर आपने कोई नया घर बनाया है या फिर किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं। अभी जैसे राखी आ रही है, जन्माष्टमी आ रही है, तो आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो यहाँ पर बहुत सारी वैरायटी आपको मिल जाएगी। और ये मार्केट कोई ऐसी नहीं है कि आप सोचिए कि बहुत मॉल बड़ा होगा या फिर एसी वगैरह लगे होंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप अपने साथ पानी की बोतल वगैरह कैरी करके लाइएगा अच्छे से अगर गर्मियों के दिन है तो, नहीं तो आपका बुरा हाल होने वाला है। क्योंकि इस तरह के देखिए ये टेंट से लगे हुए हैं, छोटे छोटे टेंट लगे होंगे और इन्हीं में सारा सामान जो है वो रखा हुआ आपको मिल जाएगा। और बात करूँ वैरायटी की तो एक से बढ़कर एक वैरायटी आपको मिलेगी। मतलब अगर आपके पास जैसे आपको किचन के लिए क्रॉकरी ख़रीदनी है या घर के लिए सजावट का सामान ख़रीदना है या फिर जैसे आप अपना गार्डनिंग के लिए प्लांटिंग वगैरह के लिए सामान ख़रीदना है, वो एक से बढ़कर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। और मैं यहाँ पर कोशिश करता हूँ कि किन्हीं दुकानदार से आपको रेट भी बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या रेट जो है वो यहाँ पर होते हैं। एक चीज़ और यहाँ पर बताना चाहूँगा कि अगर आप में बार्गेनिंग स्किल्स हैं, आप अच्छे तरह से चीज़ों का मोल भाव कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर एक हज़ार रुपये में भी बहुत सारी वैरायटी उठा के ले के आ सकते हैं। बताने के लिए यहाँ पर दुकानदार आपको आ, मतलब प्राइस जो है वो बढ़ा चढ़ा के बता देंगे। एक ही चीज़ का प्राइस आपको अलग अलग दुकानों में कम ज़्यादा मिल सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से बार्गेन कर सकते हैं।
डेढ़ सौ रुपया देगा।
Banjara market आने से पहले थोड़ा प्रिपेयर होके आइए, क्योंकि चीज़ों की अगर आपको बेसिक नॉलेज होगी तो आपको अच्छे से आइडिया होगा कि मैं इस चीज़ का अगर इतना प्राइस दे रहा हूँ तो क्या वो सही है या गलत है। हो सकता है कि कुछ चीज़ों का प्राइस आप अगर आपको नॉलेज नहीं होगी तो ज़्यादा भी दे सकते हैं। और पहले पूरा मार्केट को घूम लीजिए, ओवरव्यू कर लीजिए, तब जाके कोई सामान खरीदिए। ऐसा ना हो कि आप गए सीधे और जो दुकान पहले मिली वहाँ से वही सामान खरीदा और उसी चीज़ के रेट जो हैं वो आगे दो तीन दुकानें छोड़ के आधे रेट पे आपको मिल जाएँ, तो कुछ इस तरह की हालत होती है।
कितने का है ये? साढ़े छः हज़ार रुपये। ये कितने कितने के हैं?
ढाई सौ तक का पड़ता है ये। और ये वाला लैंप
आपके लिए आठ सौ रुपये।
आठ सौ तक का पड़ेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, पौधे उगाने के लिए। अच्छा अच्छा, और ये कितने कितने का है ये?
ये सेट है तीन का बाबू जी।
अच्छा, तीन का सेट, मतलब बड़ा छोटा मीडियम ये ऐसे। अच्छा, कितने का आता है सेट पूरा?
ये वैसे तो पच्चीस सौ रुपये का है, आपको सस्ते में लगा देते हैं यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये का।
सस्ता करके कितना तक? पंद्रह सौ तक का पड़ जाता है ये। जैसे ये है बाइक, कितने की है ये?
ये सर तेरह सौ रुपये की फाइनल लास्ट देते हैं सर।
अच्छा, तो ये जैसे साइज़ में है तो इनका अलग अलग प्राइस होगा ना।
हम्म ये आठ सौ रुपये की लास्ट देते हैं।
अच्छा, और ये जैसे ये बाउल है ये?
हम्म जी ये सर लास्ट नौ सौ थाउजेंड। ये इम्पोर्टेड लकड़ी होती है पूरी विदाउट जॉइंट के, हैवी होता है सर पूरी, यूज़ कर सकते हैं डाइनिंग टेबल पे आप।
अच्छा, मतलब इसको किचन में यूज़ करना है।
ये भी इसी लकड़ी का है जी।
अच्छा अच्छा, और ये कितने का है?
ये सर लास्ट देते हैं हम छः सौ साढ़े छः सौ फाइनल लास्ट।
अच्छा अच्छा, और ये तो हमारा जो टेबल पे रखने हैं स्टे वगैरह रखने के लिए, इनके प्राइस क्या क्या हैं?
एक्स्ट्रे वगैरह के लिए सौ डेढ़ सौ दो सौ इस टाइप से होती है सर।
अच्छा, और ये जैसे गिलास?
सेट है ये पाँच सौ का सेट है, चार सौ का भी है, इसमें अलग अलग रेट के हैं सब सर। इसमें छः गिलास हो गए, ये जग हो गए, पूरा सेट है, ये थाउजेंड का करते हैं हम।
अच्छा अच्छा,
ये वास है कांच में, ये छः सौ पाँच सौ छः सौ पाँच सौ।
हम्म हम्म,
ये सर स्पून पेन वगैरह रखने के लिए यूनिक है कुछ।
अच्छा अच्छा, ये स्पून वगैरह रखने के लिए।
हाँ हाँ जी, ये भी अपना चार सौ साढ़े तीन सौ इतना कर देते हैं।
अच्छा, और ये बार, क्या इसको बार सेट?
ये बार सेट ये सर वाइन बार सेट है, एक बोतल का और चार वाइन गिलास। एक इसमें डिज़ाइन होता है और एक होता है ये वाला।
अच्छा, और ये कितने का है?
ये देते हैं सर लास्ट हम पच्चीस सौ का गिलास बोतल के साथ कंप्लीट स्टैंड। जी
अच्छा अच्छा, और लैंप की काफ़ी सारी वैरायटी है यहाँ पर, तो इनका प्राइस भी पता करते हैं।
जी
सो आप ऐसे रैंडम बता दीजिए कि कितने के।
ये सर ये अपना पंद्रह सौ का सेट, चौदह सौ का साइकिल वाला, ये हज़ार का, नौ सौ का, डायमंड सर तीन सौ चार सौ में, और ये तुम्हारा ये चौदह सौ पंद्रह सौ में कर देते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
मेट ये मेटल वाला भी चौदह सौ पंद्रह सौ लास्ट, ये भी इसी रेट का है सर।
हाँ हाँ, अच्छा।
ये वुडन में चार सौ तीन सौ पाँच सौ अलग अलग रेट के होते हैं इनमें डिज़ाइन।
सो ओवरऑल बात की जाए तो मतलब तीन सौ से स्टार्ट हैं और
चार सौ तीन सौ से स्टार्ट है, दो हज़ार के नीचे।
दो हज़ार के नीचे हैं।
हाँ इसमें एक चार का सेट आता है, वो पच्चीस सौ तक का लास्ट दे देते हैं हम।
अच्छा अच्छा, और ये जो इस तरफ हैं ये?
हाँ ये सर लैम्प स्टैंडिंग में इनमें डिज़ाइन भी मिल जाते हैं और ये आपका फोल्ड भी हो जाता है। ये लास्ट हाँ ये फोल्ड हो जाता है।
अच्छा, ये फोल्ड भी हो जाएगा। अच्छा, और ये अगर जैसे मान लीजिए कोई मेट्रो में आता है तो उसको मेट्रो में ले जाना हो तो ये सामान चला जाता है इजीली?
हाँ हाँ सर ये और ये तो इसके चले जाएगा, लेकिन मेट्रो में स्टैंड की प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि ये इतना स्टैंड इसका अलग से होता है, ये और ये इसके बटरफ्लाई ये फोल्ड होते हैं।
अच्छा अच्छा, तो मेट्रो में उसको नहीं लेके जाने देंगे?
हाँ वो ले जाते देते हैं, लेकिन बस ये है कि प्रॉब्लम भी हो सकती है सर कुछ कस्टमर तो कस्टमर के ऊपर है।
अच्छा, तो मतलब किसी को अगर ये सामान लेना हो तो अपना व्हीकल लेके आए तो ज़्यादा बेटर है।
व्हीकल ले व्हीकल ले जी जी, ऑटो में भी चले जाते हैं, ऑटो वगैरह में।
अच्छा, और इसका प्राइस कितना है?
ये सर बताने को तो पैंतीस सौ बोलते हैं इसके, लास्ट पच्चीस सौ से उससे कम नहीं देते, पच्चीस सौ चौबीस सौ लास्ट।
अच्छा अच्छा अच्छा, और जैसे ये है तो ये सेम ही रेंज के हैं?
सेम रेट है, डिज़ाइन में बहुत सारे
अच्छा, और ये कुछ मैंने ऐसे बहुत से देखे हैं, मतलब यूट्यूब पे लोग बैकग्राउंड में यूज़ करते हैं रखे।
जी जी जी। इसमें दो तीन कलर होते हैं सर, ये शेड में भी दो तीन कलर होते हैं।
अच्छा
ये बोलने को तो अट्ठारह सौ दो हज़ार बोलते हैं, लेकिन लास्ट अपना तेरह सौ साढ़े बारह सौ अपना कर देते हैं इतने में, चौदह सौ भी।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। और ये जो छोटे साइज़ में है ये?
इसमें भी दो तीन कलर होते हैं, ये अपना सात सौ साढ़े सात सौ आठ सौ कस्टमर के हिसाब से अपना दे देते हैं सर।
अच्छा, और ये इधर टेबल लैंप ना?
ये ये टेबल लैम्प है सर, ये पाँच किलो का है पूरा, ये ब्रास में है जी।
अच्छा, ये ब्रास में है।
ये पच्चीस सौ का लास्ट देते हैं इसको।
अच्छा अच्छा। और ये, अच्छा ये की होल्डर है, ये कितने का?
ये की होल्डर जी, ये इम्पोर्टेड आइटम है, ये पाँच सौ साढ़े पाँच सौ छः सौ में कर देते हैं। ये फाइल फोल्डर है सर जी।
अच्छा
और ये तुम्हारा कैंडल स्टैंड है, ये पाँच सौ छः सौ, वो भी गणेश जी वाला, वो भी पाँच सौ छः सौ। ये भी अपना सात सौ आठ सौ में कर देते हैं हम जी।
अच्छा। हम्म हम्म।
फूल वगैरह हैं, पोट हैं, वॉच है, काफ़ी चीज़ें।
अच्छा, तो ये जो आ, फूलदान है इनकी क्या रेंज रहती है?
ये सर स्टिक का हिसाब होता है, इसमें दो सौ रुपये पर पंच भी होता है, ढाई सौ भी, तीन सौ भी, क्वालिटी की बात होती है।
स्टिक का मतलब कि जितने फूल होंगे उसमें।
हाँ, फूल की स्टिक होती है, उसमें चार स्टिक होती हैं, वो डेढ़ सौ का पंच, दो सौ का पंच, सौ रुपये वाला भी होता है, महंगे भी होते हैं।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
ये वास की बात है तो वास सर ये सात सौ आठ सौ में हम दे देते हैं अपना, वुडन में है कंप्लीट।
अच्छा अच्छा, ठीक है। और ये शॉप नंबर टेन है ना?
शॉप नंबर टेन है जी।
शॉप नंबर ये टेन है, तो आपको कुछ इस तरह का सामान लेना हो तो आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं।
बाइक, ये बाइक है, ये ट्रे का सेट, ये भी ट्रे का सेट, ये टिश्यू बॉक्स जी।
अच्छा, ये ट्रे हैं।
ये जूट में है, ऊपर जूट होती है सर इनमें, नीचे वुडन है, इनमें साथ में जॉइंट है।
अच्छा
ये ये नौ सौ रुपये का सेट दे देते हैं सर हम लास्ट।
अच्छा, ये कितने किस रेंज में है?
ये बाइक, हाँ तीन होती है, दो तीन डिज़ाइन होते हैं इसमें।
अच्छा, सेट में ये तीन है आपको ना? अच्छा अच्छा अच्छा
ये फाइल, ये टिश्यू बॉक्स का, ये भी जूट में है सर, ये कुछ यूनिक है।
अच्छा।
ये पाँच सौ साढ़े चार सौ में दे देते हैं हम। ये शीशम में ट्रे का सेट है, ये दो हज़ार रुपये का सेट बोलते हैं सर, अपना पंद्रह सौ तक का कर देते हैं इसको हम, चौदह पंद्रह सौ।
हम्म हम्म, और ये भी ट्रे है ना?
ये हैवी में है थोड़ा सा।
अच्छा।
इसके अलावा आप दुकानदार से ये भी पूछ सकते हैं कि कई दुकानदार जो हैं वो आपको होम डिलीवरी भी करवा देते हैं, वो आपके घर तक जो है वो सामान को अच्छे से मतलब पैक करके घर तक पहुंचा देंगे।
तो जब आप एंट्री करते हैं तो आपको ये फाउंटेन और जितनी भी बुद्धा की मूर्तियां हैं आपको इस शॉप में मिल जाएंगी। इसमें लगभग सारा सामान जो है वो आपको बुद्धा से रिलेटेड ही मिलेगा, फाउंटेन भी और मूर्तियां भी। तो इनके सभी के अलग अलग प्राइस हैं। ये कितने का भैया?
ये पैंतीस सौ रुपये का है सर।
अच्छा, ये पैंतीस सौ का पड़ेगा। और जो ये इधर लगे हैं?
वो ये सेम प्राइस है, पैंतीस सौ रुपये।
अच्छा, ये सारे ही पैंतीस सौ तक के हैं। और अगर जैसे इन मूर्तियों की बात करें तो कितने से रेंज स्टार्ट हो जाती है और कितने तक जाती है बड़े से बड़ी में?
ये पाँच सौ से स्टार्ट होती है और साढ़े आठ हज़ार तक पहुँचती है।
पाँच सौ से लेके साढ़े आठ हज़ार तक जो है वो बड़ी से बड़ी मूर्तियों की जाएगी। और ये वाला फाउंटेन?
ये पचपन सौ रुपये का है।
अच्छा, ये पचपन सौ का है। ये कितने का है?
ये हज़ार रुपये का।
अच्छा, ये क्या चीज़ है?
ये प्लांट
पौधों के लिए। तो इसमें मतलब यहाँ मिट्टी डाल दो और सीधे पौधे लगा दो।
वॉशेबल भी है।
अच्छा, कितने का है ये?
ये आठ सौ रुपये।
अच्छा, आठ सौ का।
आ जाओ देख लो आंटी कुछ।
अच्छा, ये बास्केट है, ये कितने की है? तीनों पीस चौदह सौ के। लॉन्ड्री बैग है, ये कितने तक का पड़ता है?
ये सात सौ रुपये।
ये कितने का है?
ये दो हज़ार का पड़ेगा।
दो हज़ार का है, लोगे तो पंद्रह सौ का पड़ेगा।
ऐसी बंजारा मार्केट जो है वो दो तीन है, कोई फरीदाबाद में है, कोई दिल्ली में भी है, गुड़गांव में भी एक सेक्टर सिक्सटी टू में भी है ऐसी बंजारा मार्केट। तो मैं कोशिश करूँगा कि अगर वहाँ तक भी पहुँच पाया तो वो भी आपको दिखाऊँगा। और सेक्टर अट्ठावन की जो मार्केट है ये थोड़ी छोटी है और सेक्टर बासठ की जो है वो थोड़ी बड़ी मार्केट है। वहाँ पर सामान को प्रेजेंट करने के लिए स्पेस जो है वो थोड़ा ज़्यादा है और वहाँ पर शायद आपको ऑप्शन भी ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ से एक काम और भी कर सकते हैं, जैसे आपको कोई अपना ऐसा स्टार्टअप करना है इस तरह का सामान लेके, जैसे अमेज़ॉन पर बेचना, तो आप इसके लिए भी यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं दुकानदार से कि आप एक साथ यहाँ से सामान खरीद लीजिए और अमेज़ॉन पर अपना पेज बना के कुछ ऐसी चीज़ों को सेल कर सकते हैं।
ये इधर फर्नीचर वाली मार्केट है, मतलब अलमीरा वगैरह ख़रीदनी हो आपको, ऐसे बुक्स वगैरह रखने के लिए, तो इस इस तरह का सामान जो है वो टेबल कुर्सियाँ ये भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगी।
चलिए अब चलते हैं सेक्टर बासठ की मार्केट में। और सेक्टर बासठ की मार्केट जो है वो पहुंचना मतलब गूगल मैप पे थोड़ा अलग दिखाता है, तो लोकेशन जो है वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। यहाँ पर पहुंचना थोड़ा मुश्किल होता है, तो आपको एग्जैक्ट नाम जो है वो पता होना चाहिए कि कहाँ आपको जाना है। तो ये सेक्टर बासठ की मार्केट है, ये काफ़ी बड़ी है, उससे तीन गुना बड़ी मार्केट है ये। और बात करूँ सामान की तो सामान लगभग सेम सेम ही है, कुछ चीज़ें जो हैं वो थोड़ा हटके हैं यहाँ पर। बासठ की मार्केट में आपको ब्रास से बनी हुई चीज़ें बहुत ज़्यादा मिलेंगी और यहाँ पर शॉप्स और वैरायटी आपको ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर गिफ्टिंग वाली आइटम जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती हैं। और बात करूँ टाइमिंग की तो टाइम यहाँ पर मार्केट का दोनों का ही सुबह ग्यारह से लेकर नौ बजे तक रहता है इसका। आप ग्यारह बजे आ जाइए तब आपको सारी दुकानें लगभग जो हैं वो खुली मिलती हैं और रात को नौ बजे तक ओपन रहती हैं। वैसे तो सुबह सात आठ बजे भी मिल जाएंगी, लेकिन उस टाइम सारी दुकानें ओपन नहीं रहती हैं। अगर बार्गेनिंग की बात करूं तो मैंने खुद यहां पर यह ऑब्ज़र्व किया कि कई लोग जो हैं वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट तक नीचे चीज़ों का मोल भाव कर रहे थे, तो उस तरीके से आप प्रिपेयर होके यहाँ पर जाइएगा। तो ये थी गुड़गांव की दोनों बंजारा मार्केट। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।